Hello friends my name is Ravi Kumar Bhardwaj and this is part 30 of wb.net tutorial series So guys, हम इस part में Speak Recrecognization के बारे में बात करेंगे कि हम Speak Recognization का यूज करके program में कैसे किसी भी text को system voice के तुरू speak करा सकते हैं So guys, हम Speak Recognization का यूज करके किसी भी text को message के form में देके के भी speak करा सकते हैं या फिर text के form में लिख करके भी speak करा सकते हैं तो हम एक example लेके चलते हैं कि हम Speak Recognization का program में कैसे यूज कर सकते हैं तो मैंने एक button लिया है, इस button का मैं नाम change करके speak रख लेता हूँ Speak then enter इसके बाद हम इस button पे double click करेंगे then यहां पर speak के लिए code करेंगे then हम यहां लिखेंगे dim sapi equal to dim sapi equal to create object then then sapi dot sp voice sorry then sapi dot speak आप यहां जो भी message के जो भी आप speak करने चाहते हैं वो तेस्ट आप लिखेंगे जैसे यहां लिखेता हूँ hello hello this is speak program then अब आप इसे रन कराते हैं then जैसे इस button पे click करेंगे तो आप देखेंगे जो भी आप content लिखेंगे उस content को system voice के तवरा speak किया जाएगा so guys इस प्रकार से हम speaking registration का यूज कर सकते हैं यहां पर SP voice system का voice है जिसकी सहयता से हम किसी भी message को या किसी भी text को speak करा सकते हैं यहां पर हमने इस SP voice का एक object क्रेट किया है SAPI नाम का और इस SAPI के तुरू इस text को speak करा रहे हैं आप यहां पर डबबबबबबबबबबबबब में जो भी text को लिखेंगे वो इस text को speak करेगा इसी प्रकार से अगर आप चाहते हैं कि इस form पर एक text box लें आप उस text box पे कुछ टेक्स लिखें आप उस text box में जो भी text को लिखेंगे उस text को speak कराना चाहते हैं आप वह भी करा सकते हैं तो इसे text box 1 पर जो भी text देंगे उस text पोml करेगा then हम यहां पर इसे रन करते हैं और यहां पर आप कुछ भी टेक्स लिख सकते हैं जैसे की hello my name is Ravi Kumar Bhardwaj then speak में क्लिक करेंगे so guys इस प्रिकार से हम कैसे भी टेक्स को speak करा सकते हैं so guys hope you enjoy it and please subscribe to my channel and thank you for watching this video bye